Hi everyone, welcome back और फिर से आपका स्वागत है एक न्यू वीडियो में। दोस्तों TATA STEEL TRADE APPRENTICE 2022 का आज हम लोग साइंस का सैंपल पेपर लेके आए हैं। देख सकते हो दोस्तों TATA STEEL की तरफ से इस टाइप का सैंपल पेपर निकाला जाता है। यदि आप लोग इंटरेस्ट हो तो वीडियो पर काफ़ी बने रहिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होगा। हंड्रेड परसेंट कहता हूँ कि जो आज मैं ये टॉपिक करवा रहा हूँ इससे आप लोगों को हंड्रेड परसेंट है कि आप लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो देख सकते हो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होगा, लास्ट तक प्लीज़ बने रहिएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल वाला बेल वाला आइकन को ऑन कीजिए ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच पाएगा। और हाँ दोस्तों टी ए दो हज़ार बाईस, टी ए दो हज़ार बाईस में अभी तक कितना फॉर्म फिलअप हो चुका है मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, नहीं देखे तो देख लीजिएगा, ऊपर आई बटन या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार वॉच कर लीजिए ताकि आप लोगों को पता चलेगा कंपटीशन कितना टफ हो चुका है आप लोगों के लिए। तो ध्यान दीजिएगा, पहला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि निम्न में से कौन अर्धचालक नहीं है। यहाँ पे पूछ रहा है कि अर्धचालक नहीं है, ठीक है। तो याद रख लीजिएगा इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर सी पारा, ठीक है, पारा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछा है कि वोल्ट एम्पियर प्रदर्शित करता है, ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है तो याद रख लीजिएगा ओम। कौन प्रदर्शित करता है तो ओम, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। आगे क्वेश्चन की ओर ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे पूछा जा रहा है कि विद्युत प्रतिरोध का मात्रक क्या है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि विद्युत प्रतिरोध का मात्रक क्या है, ठीक है। तो याद रख लीजिएगा ओम, क्या है ohm, option number C correct answer है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फोर पूछ रहा है कि विद्युत धारा का मात्रक होता है, ठीक है, विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है तो याद रख लीजिएगा एम्पियर, क्या होता है एम्पियर, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ध्यान दीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिएगा क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है आपसे कि देखिए एक, दो और तीन ओम के तीन प्रतिरोधों की श्रेणी क्रम में जोड़ने पर समतुल्य प्रतिरोध कितना होगा, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यदि आपको पता है तो फटाफट कमेंट कीजिएगा। तो देखिए आपके पास ऑप्शन है एक ओम, दो ओम, तीन ओम, ठीक है, या आपके पास डी नंबर ऑप्शन है छः ओम, ठीक है। तो क्या होगा तो आपका छः ओम, ठीक है, सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number six. Question number six पूछ रहा है कि विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है, ठीक है। एसआई मात्रक से आप लोग को एक क्वेश्चन आप लोग को देखने के मिलेगा एग्जाम में, ठीक है। तो विभवांतर के एसआई मात्रक यहाँ पे पूछा गया तो क्या होगा था वोल्ट, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर पूछते हैं। ठीक है, विभव का मात्रक क्या है, विभव का मात्रक क्या है, ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है तो याद रख लीजिएगा वोल्ट, ठीक है, क्या वोल्ट, ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों अभी तक हमारा टेस्ट नहीं दिया तो प्लीज़ दे लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट टेस्ट है, एप्टीट्यूड का टेस्ट अपलोड हो चुका है, जाके चेकआउट कर लीजिएगा। इंस्टा में मैं यहाँ पे लिंक पोस्ट कर चुका हूँ, नीचे आप उसका लिंक मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, देखिए हंड्रेड वाट्स माइनस बीस वोल्ट के विद्युत बल्ब के तंतु का प्रतिरोध क्या होगा, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। आठ नंबर क्वेश्चन आप लोग के लिए है कि इसका सही आंसर क्या होगा कमेंट कीजिएगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन है कि टंगस्टन निम्नलिखित में से किस ताप पर पिघलता है, कौन? तो टंगस्टन, ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया, तो याद रख लीजिएगा पैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। तो देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग से पूछ रहा है कि विद्युत शक्ति का मात्रक क्या है। ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीधे सीधे आप लोगों को एग्जाम में ये सारे क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा फटाफट कमेंट कीजिएगा, आपको पता है तो याद रख लीजिएगा वाट क्या है, तो वाट, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल आपका यहाँ पे करेक्ट है साथियों, ठीक है, याद रख लीजिएगा आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल आपका करेक्ट है साथियों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन यहाँ पे पूछ रहा है कि देखिए प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है, ठीक है, प्रतिरोध का यहाँ पे एसआई मात्रक पूछा गया, ठीक है, आप लोग से, ठीक है। तो इसका यदि आपको पता है तो इसका आंसर फटाफट कमेंट कीजिएगा तो दोस्तों कि प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है, तो याद रख लीजिएगा ओम होता है, ठीक है, क्या होता है ओम, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बारह कि बारह वोल्ट विभवांतर के दो बिंदुओं के बीच दो कूलाम आवेश को ले जाने में कार्य किया जाता है, ठीक है, कितना कार्य किया जाता है, तो इसका भी आंसर आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है। ये सब दो क्वेश्चन आप लोग से यहाँ पे पूछ रहे हैं, दोनों का आंसर आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा कि सेल के विद्युत वाहक बल का मात्रक होता है, ठीक है, सेल के विद्युत वाहक बल का मात्रक क्या होता है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ठीक है। तो फटाफट कमेंट कीजिएगा यदि आपको पता है तो। तो याद रख लीजिएगा इसका सही आंसर होगा वोल्ट, क्या होता है वोल्ट, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा कि एक एमीटर के स्केल पर जीरो तथा टू एम्पियर के बीच बीस विभाग है, ठीक है, यानी बीस भागों में बांटा गया, तो इसका लिस्ट काउंट यहाँ पे पूछा गया, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन यहाँ पे पूछा गया आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है, ठीक है, आवेश का एसआई मात्रक आपका पूछा गया क्वेश्चन नंबर पंद्रह, तो क्या होता है तो कूलम्ब होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल आपका करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सोलह पूछ रहा है कि जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण होते हैं, ठीक है, गतिशील कण कौन से होते हैं, ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन आप लोग से पूछा गया है। तो चलिए इसका फटाफट कमेंट कीजिएगा यदि आपको पता है तो याद रख लीजिएगा इसका। देखिए आपके पास ऑप्शन क्या गया, परमाणु, आयन, प्रोटॉन, ठीक है, या आपके पास इलेक्ट्रॉन, तो कौन होता है तो इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ता है नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पूछा कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत का सुचालक है, ठीक है, विद्युत का यहाँ पे सुचालक पूछा गया, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ठीक है, तो याद रख लीजिए ग्रेफाइट, ठीक है, ग्रेफाइट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया विभवांतर का मात्रक होता है, ठीक है, विभवांतर के यहाँ पे मात्रक पूछा गया आप लोग से, तो क्या होता है तो वोल्ट होता है, ठीक, क्या होता है वोल्ट, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर है।
आगे बढ़ते हैं, विद्युत बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो बताइएगा इसका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर उन्नीस का। तो याद रख लीजिएगा टंगस्टन का, क्या होगा? टंगस्टन, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर ध्यान दीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, कि 10 ओम एवं 20 ओम के दो प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर समतुल्य प्रतिरोध होगा, ठीक है। प्रतिरोध कितना होगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 20, ठीक है, तो कितना होगा? तो आपका 30 ओम, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है साथियों। क्वेश्चन नंबर 21 क्या है, किसी बल्ब से 220 वाट पर दो एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो फिलामेंट का प्रतिरोध होगा। कई बार इस टाइप के क्वेश्चन आप लोग से पूछा जाता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो 110 ओम, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 पूछ रहा है कि बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? तो याद रख लीजिएगा डीसी धारा प्राप्त होती है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिएगा क्वेश्चन नंबर 24 पूछा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 24 पूछा कि वोल्ट मीटर को विद्युत परिपथ में कैसे जोड़ा जाता है। देखिए पहला है श्रेणी क्रम, समांतर क्रम, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका भी आंसर आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइएगा। तीन क्वेश्चन आप लोग से अभी तक पूछ चुका हूँ, तीनों का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 25 पूछ रहा है कि विभवांतर मापने वाले यंत्र को कहा जाता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन आप लोग से पूछा गया कि विभवांतर मापने वाला यंत्र को क्या कहते हैं हम लोग, ठीक है। तो याद रख लीजिएगा करेक्ट आंसर होगा आपका वोल्ट मीटर। क्या कहते हैं? वोल्ट मीटर, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 26 पूछ रहा है एक वोल्ट कहलाता है, एक वोल्ट क्या कहलाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। कई बार इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है, तो याद रख लीजिएगा जूल या कूलम, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है किलो किलोवाट घंटा का मात्रक है, ठीक है, ठीक है, किलोवाट घंटा किसका मात्रक होता है? क्वेश्चन नंबर 27, तो याद रख लीजिए विद्युत ऊर्जा का, ठीक है, किसका? तो विद्युत ऊर्जा का, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 पूछ रहा है कि विद्युत हीटर की कुंडली में किसका प्रयोग किया जाता है? विद्युत हीटर की कुंडली में किसका प्रयोग करते हैं? तो याद रख लीजिएगा नाइक्रोम का हम लोग प्रयोग करते हैं, किसका? नाइक्रोम, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है कि विद्युत चुंबक बनाए जाते हैं, ठीक है, विद्युत चुंबक किसके बनाए जाते हैं? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रख लीजिएगा नरम लोहे के, ठीक है, किसका? तो नरम लोहे का, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, ठीक है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब काफ़ी करना इंपॉर्टेंट है, और बेल वाला आइकन को ऑन कर दीजिएगा, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर कर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की ओर। क्वेश्चन नंबर तीस है कि विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति है, ठीक है, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति है, ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, तो फटाफट कमेंट कीजिएगा यदि आपको पता है तो। याद रख लीजिए जनित्र, ठीक है, कौन है? तो जनित्र, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर है। आगे अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक एच पी यानी हॉर्स पावर अश्व शक्ति के बराबर होता है, तो याद रख लीजिएगा सही आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सा संबंध सत्य है, ठीक है, निम्न में से कौन सा संबंध यहाँ पे सत्य है, ठीक है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, तो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर आप लोग कमेंट कीजिएगा यदि आपको पता है तो, ठीक है। इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी याद रख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित करता है, ठीक है, किसको, तो विद्युत शक्ति को निरूपित करता है। काफी अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया, तो याद रख लीजिएगा करेक्ट आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पूछा कि स्थित विद्युत में आवेश होते हैं, ठीक है, स्थित विद्युत में आवेश होते हैं, ठीक है, इसका अवस्था पूछ रहा है विद्युत का, ठीक है, स्थिर विद्युत में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, तो याद रख लीजिएगा विराम अवस्था में रहते हैं, किसमें, तो विराम अवस्था में रहता है, ठीक है, जब स्थिर रहेगा तो किस अवस्था में रहेगा, विराम ही रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की ओर, देख लीजिएगा अगला क्वेश्चन पूछा कि धारा में आवेश रहते हैं, ठीक है, धारा में देखिए पहले तो आपको स्थिर में पूछा गया था, अब धारा में पूछ रहा है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, धारा में क्या होगा, तो गति अवस्था में रहेगा, ठीक है, गति अवस्था में रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स यहाँ पे पूछा है कि देखिए ऊर्जा का एसआई मात्रक होता है, ठीक है, ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है, ठीक है, कमेंट कीजिएगा यदि आपको पता है तो correct answer question number thirty six, तो याद रख लीजिएगा जूल, क्या होता है जूल, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर है साथियों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि एक किलो वाट घंटा का व्यवहारिक मात्रक क्या है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया है, तो याद रख लीजिएगा यूनिट क्या आता है, यूनिट, ठीक है। दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि पूरे यूट्यूब में दोस्तों कभी कहीं भी आप लोग अभी टीए के लिए यहाँ पे एग्जाम को लेकर कोई भी अपडेट नहीं दे रहा या ना ही कोई क्लासेस आप लोगों को प्रोवाइड करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अगला क्वेश्चन पूछा कि एक जूल का मान होता है, ठीक है, एक जूल का मान किसके बराबर होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रख लीजिएगा आपका जीरो पॉइंट फोर कैलोरी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों। देखिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पूछ रहा है कि शुष्क सेल में ऋण इलेक्ट्रोड किस धातु का होता है, ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे आप लोग से पूछा गया है। देखिए पहला ऑप्शन है कार्बन का, ठीक है, और आगे बात करें तो ऑप्शन बी है जस्ता का, ऑप्शन सी है तांबा का, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, तो याद रख लीजिएगा जस्ता का होता है, किसका होता है, तो जस्ता का, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपके करेक्ट आंसर हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखिएगा अगला क्वेश्चन है कि शुष्क सेल में धन इलेक्ट्रोड किस धातु का होता है, ठीक है, धन इलेक्ट्रोड यहाँ पे पूछा गया क्वेश्चन नंबर चालीस, तो याद रख लीजिएगा कार्बन का होता है, ठीक है, किसका होता है, तो कार्बन का, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर है। देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन पूछा गया किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने का सूत्र है, ठीक है, किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने का सूत्र क्या है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो इसका भी आंसर आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइएगा कि इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या होगा, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रहा है, ठीक है, बिजली का फ्यूज का तार बना होता है, बिजली का जो फ्यूज होता है उसका तार किसका बना होता है, ठीक है। तो याद रख लीजिएगा तांबे या टीन दोनों का, तांबे और टीन दोनों का, ठीक है। यदि दोनों ऑप्शन में रहेगा तो दोनों ही दीजिएगा, और एक रहेगा तो उस, इसमें से कोई यदि एक रहेगा तो उसका आप लोग कर सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर होते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसके बराबर होते हैं, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रख लीजिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, 1.6 इंटू टेन का पावर नाइनटीन जूल, ठीक है, याद रख लीजिएगा।
देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर की एक मिली एम्पियर is equal to कितना होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इस टाइप का क्वेश्चन आप लोग से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, टेन का पावर माइनस थ्री एम्पियर, ठीक है, याद रख लीजिएगा ये पावर में है, ठीक है, माइनस थ्री इसका पावर में है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव क्या पूछ रहा है कि एक म्यू एम्पियर is equal to कितना होता है, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, टेन का पावर माइनस सिक्स एम्पियर, ठीक है, याद रख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स पूछ रहा है कि चालक में इलेक्ट्रॉन तभी गमन कर सकता है जब चालक के अनुदिश, अनुदिश तभी गमन कर सकता है जब चालक के अनुदिश, ठीक है, इस टाइप का क्वेश्चन भी आप लोग से पूछा जा सकता है, तो इसका आंसर क्या होगा, जब चालक के अनुदिश विद्युत दाब में अंतर होता है, ठीक है, विद्युत दाब में अंतर होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ध्यान दीजिएगा अगला क्वेश्चन है कि अगर क्यू आवेश विभवांतर वी से प्रवाहित हो तो किया गया कार्य होगा, ठीक है, किया गया कार्य क्या होगा, ठीक है, यहाँ पे फॉर्मूला कुछ दे के रखा है, तो बताइए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट पूछा कि सेल बाहरी परिपथ में जिस प्लेट से धारा भेजती है उस, उसे सेल को कहते हैं, ठीक है, उसे सेल को क्या कहते हैं, ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया, तो याद रख लीजिएगा इसका करेक्ट आंसर होगा धन ध्रुव। क्या कहते हैं उसको, धन ध्रुव कहते हैं, किससे, जिससे वो धारा भेजती है, जिस प्लेट से वो धारा भेजती है कोई भी सेल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन की ओर। पूछ रहे किसी चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है, किसी चालक का प्रतिरोध निर्भर किस पर करता है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया, तो याद रख लीजिएगा चालक की लंबाई पर, चालक की अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल या चालक की प्रकृति पर, याद रख लीजिएगा इन तीनों पर ही डिपेंड करता है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल आपका करेक्ट होगा। जाओ आगे बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन की ओर। आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे पूछ रहा है कि किसी स्थायी विद्युत धारा यानी द्वारा समय में उत्पन्न उष्मा की मात्रा क्या है यदि उष्मा एच है तो, ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या होगा, ठीक है। आपके लिए क्वेश्चन छोड़ है, जितना भी क्वेश्चन यहाँ पे कमेंट करने के लिए बोले हैं प्लीज़ आंसर कमेंट कीजिएगा। तो दोस्तों आज के सेशन आप लोग को अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।